हेलो फ्रेंड, अगर आपके पास वीवो का कोई भी स्मार्टफोन है, पैटर्न लॉक हो या पासवर्ड लॉक हो, अगर आप लगा के भूल चुके हैं ना, सबसे पहले आपको करना क्या है, यहाँ पर check system and clear data को दोनों को एक साथ प्रेस करना है। चेकिंग में आपका कोड चला जाएगा। उसके बाद यहाँ पर थोड़ा सा लोडिंग लेगा और आपका स्मार्टफोन फ्री में घर बैठे बिना कंप्यूटर का आपका pattern and password lock remove हो जाएगा। सबसे पहले बात करेंगे, अगर आपके पास वीवो का कोई भी स्मार्टफोन है, पैटर्न लॉक हो या पासवर्ड लॉक हो, अगर आप लगा के भूल जाता ना, यूट्यूब में वीडियो देख के हार्ड रीसेट मोड में लेकर जाते ना, तो पहली बात तो यहाँ पर आपका हार्ड रीसेट नहीं होगा। जी हाँ दोस्तों, आपने सही सुना, आपका यहाँ पर हार्ड रीसेट अगर सिंपल तरीके से यूट्यूब में वीडियो देख के करते हैं तो पहली बात आपका यहाँ पर हार्ड रीसेट नहीं होगा। यहाँ पर आपको बताएंगे हंड्रेड परसेंट वर्किंग कोड। जी हाँ दोस्तों, आपने सही सुना। यहाँ पर एक ऑफलाइन मोड का पहले आपको कोड बताएंगे, उस कोड को यूज करने के बाद आपके पास कोई भी वीवो का स्मार्टफोन रहता है ना, आप पैटर्न लॉक हो या पासवर्ड लॉक हो, फ्री में अनलॉक कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं और आपको हम बताते हैं कैसे आपको इस कोड को अप्लाई करना है और आपका स्मार्टफोन को कैसे अनलॉक करना है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आपको यहाँ पर पूरा वीडियो कंप्लीट देखना है, स्टेप बाय स्टेप फॉलो करना है। कहीं भी अगर आप वीडियो को स्किप करते हैं तो आपका स्मार्टफोन हो सकता है कि अनलॉक नहीं होगा। अब देखिए यहाँ पर वीवो का स्मार्टफोन है हम लोग के पास, pattern lock and password lock, जो भी लॉक लगा के आप भूल चुके हैं, आपका स्मार्टफोन को यहाँ पर फ्री में लाइव प्रूफ अनलॉक करके दिखाने वाले हैं। सबसे पहले आपको करना क्या है, देखिए यहाँ पर आपके पास कोई भी वीवो का स्मार्टफोन है, यहाँ पर एक ऑप्शन आपको शो कर रहा होगा। क्या ऑप्शन, चलिए आपको दिखाते हैं। सबसे पहले आपको यहाँ पर इमरजेंसी कॉल, इमरजेंसी कॉल वाला ऑप्शन में सेलेक्ट करना है। कोई भी वीवो का स्मार्टफोन है, इमरजेंसी कॉल में आप जैसे ही ओपन सेलेक्ट करते हैं तो कुछ इस तरह से आपका ऑप्शन शो करेगा। अब यहाँ पर करना क्या है, यहाँ पर आपको दो कोड यूज करना है। पहला, पहला कोड यहाँ पर आपको ऑफलाइन मोड का, दूसरा एगो सर्विस सेंटर का। तो दोनों कोड को यहाँ पर आपको हम बताएंगे। तो पहले पूरा वीडियो कंप्लीट देखिए, कहीं भी आपको स्किप नहीं करना है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर देखिए आपको ऑफलाइन मोड का ही पहला कोड आपको यूज करना है। उसके बाद आपको बताएंगे सेकंड सर्विस सेंटर का कोड। तो चलिए आपको बताते हैं कैसे करना है। तो पहला कोड यहाँ पर आपको ध्यान से देख लेना है, star hash zero three nine star zero zero nine hash करना है। तो चलिए पहला इस कोड को ध्यान से देखिए, आपको डायल करना है। ये पहला कोड हो गया। सेकंड कोड आपको बताएंगे सर्विस सेंटर का। अब यहाँ पर करना क्या है, नीचे में देखिए इस तरह से इमरजेंसी शो कर रहा है ना, तो यहाँ पर आपको वन टाइम प्रेस करना है। जैसे आप प्रेस करते हैं कुछ इस तरह, इस तरह से ऑप्शन खुल के आ जाएगा। यहाँ पर आपको ओके कर देना है। ओके करने के बाद यहाँ पर आपका जो कोड रहेगा वो पूरी तरह से हट जाएगा। अगर आपके पास कोई भी वीवो का स्मार्टफोन हो, हो सकता है पैटर्न लॉक हो या पासवर्ड लॉक हो, पूरा वीडियो कंप्लीट देखिए, फ्री में आपका स्मार्टफोन यहाँ पर बिना कंप्यूटर का अनलॉक हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर आपको करना क्या है, पासवर्ड लॉक, पासवर्ड लॉक हो या पैटर्न लॉक हो, लगा के भूल चुके हैं कोई दिक्कत नहीं, पहला कोड आपको यूज करना है, सक्सेसफुल कर देना है। उसके बाद यहाँ पर सबसे पहले पावर ऑफ करना है। चलिए यहाँ पर सबसे पहले कोई भी वीवो का स्मार्टफोन है, पावर ऑफ कर दीजिए। पावर ऑफ करने के बाद हार्ड रीसेट मोड में लेकर चलेंगे। यहाँ पर आपको करना क्या है, वॉल्यूम प्लस एंड आपका on off button, volume plus and आपका ऑन ऑफ बटन, ये दोनों बटन को सेम टाइम में एक साथ प्रेस करके रखना है कुछ सेकंड के लिए।
जैसे आप प्रेस करते हैं ना, यहाँ पर देखिए आपको इस तरह से दो ऑप्शन मिलेगा। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिलेगा, रिबूट एंड रिकवरी मोड का ऑप्शन। यहाँ पर आपको करना क्या है, कुछ नहीं करना है, सिंपल तरीके से जो दो नंबर में आपको रिकवरी मोड में ऑप्शन में सेलेक्ट करना है। रिकवरी मोड में आप जैसे सेलेक्ट करते हैं उसके बाद यहाँ पर आपको थोड़ा सा वेट करना है, आपका यहाँ पर hard reset वाला ऑप्शन खुल के आ जाएगा। अब अगर आपके पास कोई भी वीवो का स्मार्टफोन है, पासवर्ड लॉक हो, पैटर्न लॉक हो, कोई आपको कंप्यूटर नहीं चाहिए, बिना कंप्यूटर का हंड्रेड परसेंट यहाँ पर अनलॉक करके लाइव प्रूफ आपको दिखाने वाले हैं। तो पूरा वीडियो कंप्लीट देखिए, स्टेप बाय स्टेप फॉलो कीजिए। अब देखिए यहाँ पर hard reset वाला ऑप्शन आ चुका है। अब यहाँ पर आपको करना क्या है, अगर आप यूट्यूब में वीडियो देख के आते हैं ना hard reset करने के लिए, तो सबसे पहली बात यहाँ पर आपका hard reset नहीं होगा। क्लियर डाटा में सेलेक्ट करना है, क्लियर ऑल डाटा में सेलेक्ट कर दिए, देखिए पासवर्ड लॉक शो कर देगा या आपका पैटर्न लॉक शो कर देगा। यहाँ पर आपका स्मार्टफोन अनलॉक नहीं होगा। जी हाँ दोस्तों, आपने सही सुना, यहाँ पर आपका हंड्रेड परसेंट घर बैठे फ्री में लाइव प्रूफ अनलॉक करके दिखाएंगे। तो यहाँ पर आपको पहला कोड को सक्सेसफुल हम लोग का हो चुका है। सेकंड में आपको सर्विस सेंटर का कोड आपको बताएंगे, इस कोड को ध्यान से देखना है और अप्लाई करना है और आपका स्मार्टफोन अनलॉक हो जाएगा। तो सबसे पहली बात, आपका सिंपल तरीके से hard reset करते हैं, कोई भी वीवो का स्मार्टफोन है आपका hard reset नहीं होगा। चलिए आपको प्रूफ यहाँ पर दिखा दिए। अब यहाँ पर आपको करना क्या है, कुछ नहीं करना है, पहला कोड हम लोग का सक्सेसफुल हो चुका है, आपको यहाँ पर प्रूफ भी दिखा दिए। अब यहाँ पर आपका सिंपल तरीके से hard reset में आपका यहाँ पर वर्क नहीं करेगा। चलिए अब कुछ नहीं करना है, पहले सबसे पहले फ़ोन को यहाँ पर रीस्टार्ट करना है। तो चलिए यहाँ पर सबसे पहले फ़ोन को यहाँ पर रीस्टार्ट करेंगे और होम पेज में लेकर चलेंगे। तो यहाँ पर फ़ोन को रीस्टार्ट कर दिए। चलिए थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड करते हैं और आगे आपको बताते हैं करना क्या है। तो पहला कोड हम लोग का सक्सेसफुल हो चुका है। चलिए थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड कर दिए। यहाँ पर देखिए हम लोग का हैंडसेट दोबारा से ओपन हो चुका है, पासवर्ड लॉक अभी भी हम लोग का स्मार्टफोन में लगा हुआ है। अब देखिए करना कुछ नहीं है, सिंपल तरीके से पहला कोड हम लोग का सक्सेसफुल हो चुका है। आपको यहाँ पर सबसे पहले आपके पास जो वीवो का स्मार्टफोन है, आपको क्या करना है, रॉन्ग पासवर्ड या पैटर्न डालना है, रॉन्ग पासवर्ड या पैटर्न डालना है। जैसे आप रॉन्ग pattern Password डालिएगा ना, तो यहाँ पर एक ऑप्शन आपको खुल के आ जाएगा फॉरगेट का। आप फॉरगेट वाला ऑप्शन में आपको सेलेक्ट करना है। जैसे फॉरगेट वाला ऑप्शन में सेलेक्ट करते हैं, यहाँ पर देखिए आंसर वन, आंसर टू, इस तरह से दो ऑप्शन खुल के आ जाएगा। किसी किसी वीवो का स्मार्टफोन में आंसर वन का मिलता है तो उससे आपको घबराना नहीं है, ठीक है। अब यहाँ पर एक हंड्रेड परसेंट वर्किंग कोड दे रहे हैं, ध्यान से सर्विस सेंटर का इस कोड को ध्यान से आपको देख के आंसर वन में आपको डायल करना है, ध्यान देना है आंसर वन में, ठीक है। चलिए कोड को हम यहाँ पर आपको डायल करके आपको दिखाते हैं, आप स्टेप बाय स्टेप फॉलो कीजिए, वीडियो को कहीं भी स्किप नहीं करना है, ठीक है। चलिए अब यहाँ पर सबसे पहले इस कोड को ध्यान से आपको देख लेना है। अब यहाँ पर इस कोड को सबसे ऊपर में डायल करना है आंसर वन में। उसके बाद यहाँ पर आपको करना क्या है, आंसर वन में इस कोड को ध्यान से देख लिए, डायल कर दिए। डायल करने के बाद आंसर टू का अगर आपके पास ऑप्शन मिल रहा है ना, तो आंसर टू में आपको करना क्या है, आंसर टू में आपको यहाँ पर ज़्यादा कुछ करना नहीं है। सिंपल तरीके से आंसर टू में आपका जो वीवो का मॉडल है, जो आपका वीवो का जैसे vivo y12 है, vivo y11 है, vivo y15 है, vivo y16 है, जो भी आपका वीवो का मॉडल है वो यहाँ पर टाइप करना है। जैसे भी जैसे कि यहाँ पर हम लोग के पास vivo y12 है तो यहाँ पर हम लोग vivo y12 टाइप कर दिए। आपका वीवो का जो भी मॉडल है वो टाइप करना है, ठीक है।
आंसर वन में इस कोड को डायल करना है, पूरी तरह से हंड्रेड परसेंट वर्किंग कोड है, लेकिन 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 ये कोड ओनली दिसंबर 2023 में आपका वर्क करेगा, दूसरा मंथ ये कोड आपका वर्क नहीं करेगा। अगर आप दूसरा मंथ वीडियो को देख रहे हैं ना तो इसी वीडियो के नीचे में कमेंट करना न्यू कोड के लिए और हम आपको न्यू कोड जरूर बताएंगे। चलिए आपको कंफर्म करा दिए। यहाँ पर देखिए वेरीफाई वाला जो ऑप्शन शो कराना है तो सिंपल तरीके से वेरीफाई वाला ऑप्शन में सेलेक्ट करना है। कुछ इस तरह से एक ऑप्शन आपका खुल के आ जाएगा। अब यहाँ पर क्या करना है, ओके करना है, ओनली ओके करना है, ये ऑटोमेटिक रीडायरेक्ट हो जाएगा। रीडायरेक्ट होने के बाद यहाँ पर देखिए पासवर्ड लॉक लगा हुआ है। अगर फिर से आप एक दो तीन चार पाँच छः करते हैं ना, रॉन्ग पासवर्ड डालते हैं या रॉन्ग पैटर्न डालते हैं तो आपका फॉरगेट का ऑप्शन मिल जाएगा, लेकिन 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 आपका स्मार्टफोन अनलॉक नहीं होगा। अब यहाँ पर आपको करना क्या है, कुछ नहीं करना है, सिंपल तरीके से पावर ऑफ करना है और hard reset मोड में लेकर चलेंगे। तो यहाँ पर सबसे पहले कोई भी वीवो का स्मार्टफोन है पावर ऑफ कर दीजिए, hard reset मोड में लेकर चलेंगे और सबसे पहले आपका जो सर्विस सेंटर का कोड यूज किया ना उस कोड को एक्टिवेट करना है। कैसे करेंगे आपको बताएंगे। वॉल्यूम प्लस बटन एंड आपका ऑन अप बटन, ये दोनों बटन को एक साथ आपको प्रेस करना है। यहाँ पर फिर से आपको दो ऑप्शन मिल जाएगा, रिबूट एंड रिकवरी मोड का ऑप्शन, दो ऑप्शन मिलेगा। रिकवरी मोड में सेलेक्ट करना है और hard reset मोड में लेकर चलना है। तो चलिए सबसे पहले रिकवरी मोड में सेलेक्ट कर दिए। उसके बाद यहाँ पर आपको करना क्या है, ज़्यादा कुछ करना नहीं है, सिंपल सा आपका जो सर्विस सेंटर का सेकंड कोड यूज किया ना उस कोड को एक्टिवेट करना है। एक्टिवेट करना है और आपको hard reset कर देना है। आपका स्मार्टफोन फ्री में घर बैठे बिना कंप्यूटर का अनलॉक हो जाएगा। चलिए आपको लाइव प्रूफ करके दिखाते हैं। आपको यहाँ पर लास्ट एगो सेटिंग्स है जो आपको सेटिंग्स को पूरा करना है और आपका स्मार्टफोन अनलॉक हो जाएगा। अब देखिए करना क्या है, आपका hard reset वाला ऑप्शन खुल के आ चुका है कुछ इस तरह से। सबसे पहले ध्यान देना है आपको करना क्या है। यहाँ पर देखिए आपको ज़्यादा कुछ करना नहीं है। यहाँ पर दो ऑप्शन को आपको सेलेक्ट करना है। क्या क्या option, check system and clear data. यहाँ पर दोनों ऑप्शन को एक साथ प्रेस करना है। जैसे आप यहाँ पर एक साथ प्रेस करते हैं ना तो यहाँ पर एक ब्लू कलर का ऑप्शन मिलेगा चेक सिस्टम में। जैसे जैसे यहाँ पर देखिए ब्लू कलर का आ चुका है, यहाँ पर आपको छोड़ देना है और यहाँ पर आपका चेकिंग होना स्टार्ट हो जाएगा। कुछ नहीं करना है, check system and clear data दोनों ऑप्शन को वन एक साथ प्रेस करना है। उसके बाद चेक सिस्टम में आपका जैसे ब्लू कलर का ऑप्शन आ जाता है ना तो यहाँ पर आपको छोड़ देना है। उसके बाद इस चेकिंग में चला जाएगा। उसके बाद आपका जो सर्विस सेंटर का जो कोड यूज किया ना उस कोड को वेरीफाई करेगा। तो यहाँ पर आपका वेरीफाई हो गया, देख सकते हैं यहाँ पर वेरीफाई होने के बाद यहाँ पर ओके का ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पर आपको ओनली ओके करना है। ओके करने के बाद यहाँ पर आपको और कुछ नहीं करना। तो हम लोग का कोड सक्सेसफुल हो चुका है। अब यहाँ पर क्लियर डाटा, सिंपल तरीके से क्लियर डाटा का जो ऑप्शन है सेलेक्ट करना है। यहाँ पर क्लियर ऑल डाटा में सेलेक्ट करेंगे। चलिए क्लियर ऑल डाटा में सेलेक्ट करते हैं और यहाँ पर आपका ओके का ऑप्शन मिलेगा। आपको यहाँ पर ओके करना है। हंड्रेड परसेंट घर बैठे फ्री में, जी हाँ दोस्तों हंड्रेड परसेंट यहाँ पर सक्सेसफुल हो चुका है। यहाँ पर पहले हम लोग का पासवर्ड लॉक शो कर रहा था, आपको हम प्रूफ दिखा चुके थे। यहाँ पर हम लोग का कोई भी पासवर्ड लॉक शो नहीं किया, हंड्रेड परसेंट सक्सेसफुल हो चुका है। वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक जरूर कीजिए, कुछ प्रॉब्लम आ रहा है कमेंट करके बताइए। नेक्स्ट वीडियो इसी टॉपिक में जरूर बनाएंगे।
अब यहाँ पर थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड करते हैं, आगे आपको बताते हैं कोई भी वीवो का स्मार्टफोन है तो एफ आर पी को आप कैसे अनलॉक कर सकते हैं। तो यहाँ पर थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड कर दिए, यहाँ पर देखिए हम लोग का एफ आर पी ऑप्शन आ चुका है। एफ आर पी के लिए आपको ज़्यादा कुछ करना नहीं है, ओनली नेक्स्ट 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 करना है और आपका एफ आर पी बाईपास हो जाएगा। फिर भी अगर आपके पास कोई भी वीवो का स्मार्टफोन है, एफ आर पी अगर आपका अनलॉक नहीं हो रहा है या बाईपास नहीं हो रहा है, कुछ भी प्रॉब्लम आ रहा है, तो इसी वीडियो के नीचे में कमेंट कीजिए, नेक्स्ट वीडियो एफ आर पी का जरूर बनाएंगे। अब यहाँ पर सिंपल से स्किप करना है। स्किप करने के बाद यहाँ पर बहुत बहुत सारे यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा, इसको हटा देना है, स्किप करना है, यूजर नाम में सेलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ पर देखिए हंड्रेड परसेंट, जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर हंड्रेड परसेंट घर बैठे ही फ्री में हम लोग का pattern and password lock remove हो चुका है। वीडियो अगर अच्छा लगे लाइक जरूर कीजिए। यहाँ पर कोई कंप्यूटर नहीं लगा, हंड्रेड परसेंट हम लोग का स्मार्टफोन फ्री में अनलॉक हो चुका है। सबसे।